हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे Chicken fry बिल्कुल मार्केट जैसा। कई बार हम लोग Chicken fry करते हैं, वो ऊपर से तो बिल्कुल क्रिस्प हो जाता है, लेकिन अंदर से सख्त और कच्चा रह जाता है। तो हम देखते हैं कि हम किस तरह से इसे बनाएँ कि जो हम चिकन बनाएँगे वो अंदर से सॉफ्ट और जूसी रहे और ऊपर से एकदम क्रिस्पी। इसके लिए लिया है मैंने साढ़े सात सौ ग्राम चिकन, दो टेबल स्पून बेसन, एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, आधा कप दही, एक नींबू, एक अंडा, डेढ़ टेबल स्पून अदरक का पेस्ट, डेढ़ टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, डेढ़ टीस्पून चाट मसाला, एक टीस्पून नमक, one fourth teaspoon red food colour. सबसे पहले हमने चिकन को धो के बहुत अच्छी तरह साफ कर लिया है और इसको एक छन्नी में रख देंगे ताकि इसका जो पानी है वो बिल्कुल निकल जाए। अब इसमें हम डीप कट लगा लेंगे। हमें ऐसे कट लगाना है ताकि जो हम इसमें मैरिनेशन करें वो अंदर तक चला जाए। देखिए, इसी तरह हम सारे पीसेस को कट लगा के तैयार कर लेंगे। अब हम सबसे पहले चिकन में नींबू डालेंगे और नींबू डाल के इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और 10-15 मिनट के लिए इसे रख देंगे ताकि इसमें जो नींबू का रस है वो अंदर तक चला जाए। अब हम दही को फेंट लेंगे और इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर मिक्स करेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दही में अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के मिक्स हो गया है। अब इसे हम नींबू डले हुए चिकन में डालकर मिक्स करेंगे। दही और चिकन को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम एक डिश में नमक और चाट मसाले को छोड़ के सभी सूखे मसाले मिक्स कर लेंगे ताकि जब हम इन्हें चिकन में डालें तो ये प्रॉपरली इसकी कोटिंग अच्छी तरह से हो। देखिए, हमने सभी चीज़ें मिला ली हैं नमक और अमचूर को छोड़ के, और इसे भी हम चिकन में डाल देंगे और इन्हें अच्छी तरह हाथ से मिक्स करेंगे। सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब हम अंडे को भी एक बोल में डाल के फेंट लेंगे। हमें अंडा अच्छी तरह से फेंट कर इसमें मिक्स करना है ताकि पूरे चिकन में अच्छी तरह से लग जाए। और इसको अंडे को डालने के बाद में हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। हम इसे पूरी रात भी रख सकते हैं। जितना अच्छा मैरिनेशन होगा उतना ही चिकन अच्छा बनेगा।
तीन चार घंटे हो गए हैं, चिकन बहुत अच्छे से मैरिनेट हो गया है। देखिए, मैंने इसे सिर्फ तीन चार घंटे के लिए ही रखा है। अब हम इसमें नमक और Chat masala डालेंगे। हमने नमक पहले इसलिए नहीं डाला, कई बार नमक पानी छोड़ देता है। हमने इन सब चीज़ों को मिला लिया है। अब हम chicken fry करने की तैयारी करते हैं। पैन में ऑयल डाल के गर्म होने देंगे। देखिए, ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें चिकन पीसेस डालेंगे और इन्हें फ्राई करेंगे। हमें चिकन पीसेस में स्पून बहुत जल्दी नहीं लगाना है। जब एक साइड से ये हल्के गुलाबी हो जाएंगे तब हम इसमें स्पून लगाएंगे, नहीं तो इसकी कोटिंग हट जाएगी। कई बार हम देखते हैं कि कोटिंग हट जाती है, इसीलिए इसकी कोटिंग हटती है। हमें इसको थोड़ी देर के बाद स्पून लगाना है, दो तीन मिनट के बाद। अब दूसरी तरफ से भी हम दो तीन मिनट इसे पकाएंगे, फिर इसकी साइड चेंज करेंगे। देखिए कितना अच्छा फ्राई हो रहा है। हमें इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है ताकि चिकन अंदर से अच्छी तरह से गल जाए। हम इसे तेज़ आंच पे पकाएंगे तो ऊपर से तो ये पक जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। हम इसे निकाल लेते हैं और इसके साथ हम चटनी सर्व करेंगे। तो चटनी भी बना लेते हैं। इसके लिए ली है मैंने हरी मिर्च, टमाटर और हरा धनिया। इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डाल के हम इसको वापस से एक बार ग्राइंड करेंगे। देखिए चटनी तैयार हो गई है। हम इसे धनिए की चटनी और नींबू के साथ सर्व कर रहे हैं। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद है आप लोगों को ये बहुत पसंद आएगा। मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you for watching.